दोस्तों आपका स्वागत है आपके अपने ही सिंपल गाडणिंग चैनल में और आज मैं आपको अपने देशी गुड़हल के ले कुछ किया टिफ्सम देना चाहूंगी देखिए मेरा गुड़हल कितने अच्छा से चल रहा है यह देख रहे हैं आप यह देखिए मेरा लाल यह देखे पूरा फूलो और कलियों से भरा पड़ा है और यह एक साल पुराना प्लांट है इसकी आप ग्रोथ देख सकते हैं कितनी अच्छी हुए और सबसे पहली तुम आपको यह टिप देना चाहूंगी कि इसमें जो बहुत जादा आप उसमें बॉट्रिंग मत दीजे इ लेकिन दुपहर में नहीं सुबा या शाम में पानी दीजे और अच्छे से इसकी मिट्टी बनाई जिसमें से मर्श्टर बना रहे है इस चीज का ध्यान रखिए और इसमें फटी डाइजर की मैं बात करूं तो इसमें इसको बनाना पील आप दे सकते हैं बहुत बनाने कुछ टुक्ड़े रखें इसको मैं तुक्ड़ाइक करें जब सुख जाएंगे तुक्ले तो मैं इस को चारो साथ गुडाइक करके इसमें डाल एड कर देंगे और यह बहुत अच्छे से चलेगा और इसकी देखिए आप कितनी अच्छी हो रही ब्लूमिंग यह बहुत है मेरे प्लांट्स में तो मैंने नहीं देखा अगर आप अपने प्लांट्स में ऐसा कुल देखते हैं तो उतना आप हिस्सा रिमूव कर दीजे यह बहुत जादा है तो आप उसमें कोई पैस्टिसाइड या फंगिसाइड लाके आप दबा डालिए उससे आपको रिजल्ट ओधे नहीं करें करने करके अउसके प्लांट को उसके बाद इसकी ठील वर अच्छी होने लगे इसको मानूझन नहीं कभी करिएकाव करहें गर अगर आप मानसून में कर देते हैं तो इसका जो फ्लावरिं इसको जादा लो टू मेंटेनिस प्लांट इसको बहुत जादा के जरूवत नहीं होती है जिस तरह से हमारे हाइब्रेट हीबिसकिस को हम लोग केर करते हैं इतना इसको नहीं चाहिए रहता है इसको आप समर की जो 40 डेग्री की धूप रहती है 40 40 प्लेस तो यह समर मैं जून म उतना भी आप यह चल जाता है अगर बहुत जादा इस प्लांट पे दिक्कत नहीं आती बहुत जादा गर्मी में भी जिस तरह से हमारा हाइब्रेट हीबिसकिस में बहुत जादा क्यार करने पड़ती इसकी इतनी दिक्कते नहीं होती इसकी तो मेरे तो हर ब्रांच में इस पूरा यह निकाल लिए निकाल लिए खुब सारी फ्लावरिंग हो रही है देखिए सुबा मैंने इसमें पूजा के लिए दो फूल भी तोड़े और यह कल भी कलियों के लिए बिल्कुल प्रिप्यार है यह देख रहे हैं आप कितनी सारी कलिया है इसकी थोड़ी सी आप अग हाँ इसकी मिट्टिक करने के लिए आप चाय की पत्ती के खाथ या फिक कॉफी पाउडर आप डाल सकते हैं वो इसको बहुत पसंद होता है यह काफी अच्छा इसका रिजाल्ट आपको मिलेगा इसकी मिट्टिक असे डिक हो जाएगी और इसका यह फ्लावरिंग बहुत ब कर देता है और यह देख लीजे मेरे प्लांट की कंडिशन अभी मैंने बीच में यहां से एक कर्थ किया था तो यहां से दो ब्रांचे निकल कर आई है चोटा सा ही मैंने उपर से पिंच किया था कर दिया था और फिर मिलते हैं अपने नेक्स वीडियो में अगर आपको मेरा चैनल पसंद आया हो मेरा वीडियो तो प्रीज इसको लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और अगर फिर मिलते हैं अपने थैंक्स